हेलो फ्रेंड्स, हमारे special session to the point में आज हम बात करेंगे भारत के आठ केंद्र शासित प्रदेशों में से एक केंद्र शासित प्रदेश के बारे में, यानी यूनियन टेरिटरी के बारे में, जिसका नाम है Puducherry. हम आपको बताएँगे हाल ही Puducherry चर्चा में क्यों है और समझाने की कोशिश करेंगे Puducherry के बारे में विस्तार से, साथ ही बताएँगे एग्जामिनर आपसे एग्जाम में कैसे क्वेश्चन पूछ सकता है। हम आपको बता दें, Puducherry भारत के तीन राज्यों में फैला हुआ है, जिसमें आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु और केरला। हम आपको बता दें, हाल ही में Puducherry के मुख्यमंत्री ने Puducherry केंद्र शासित प्रदेश को राज्य का दर्जा देने की मांग की है, इसलिए चर्चा में है Puducherry. बात करें Puducherry की, तो Puducherry शहर दक्षिणी पूर्वी भारत में स्थित Puducherry केंद्र शासित प्रदेश की राजधानी है, यानी Puducherry की राजधानी है Puducherry शहर। वहीं इस यूटी यानी इस केंद्र शासित प्रदेश का गठन वर्ष उन्नीस सौ बासठ में फ्रांस के भारत में चार पूर्व उपनिवेशों में से एक के रूप में किया गया था, यानी इसकी इसका गठन उन्नीस सौ बासठ में किया गया था। पांडिचेरी, जिसे अब Puducherry कहा जाता है, इसमें Puducherry कराईकल भारत के दक्षिणी पूर्वी कोरामंडल तट के साथ, यनम पूर्वी तट के साथ उत्तर में और माहे केरल राज्य से घिरे पश्चिमी मालाबार तट पर स्थित है। वर्ष सोलह सौ चौहत्तर ईस्वी में, वर्ष सोलह सौ चौहत्तर में इसकी उत्पत्ति एक फ्रांसीसी व्यापार केंद्र के रूप में हुई, जब इसे एक स्थानीय शासक से खरीदा गया था, यानी Puducherry उपनिवेश सत्रहवीं शताब्दी के अंत तक फ्रांसीसी और डच के बीच लगातार लड़ाई का केंद्र भी बना रहा। इस पर कई पर, कई बार ब्रिटिश सैनिकों द्वारा कब्जा किया गया। हालाँकि वर्ष उन्नीस सौ बासठ तक भारत में स्थानांतरित होने तक फ्रांसीसी उपनिवेशिक अधिकार में बना रहा, यानी Puducherry पे जो अधिकार जो बना रहा वो था फ्रांसीसियों का, और उन्नीस सौ बासठ में तक इस पे भारत में फ्रांसीसियों का उपनिवेशिक अधिकार था। उन्नीस सौ बासठ के बाद भारत का अधिकार हुआ। वर्तमान में भारत में आठ केंद्र शासित प्रदेश हैं, इसमें दिल्ली, अंडमान और निकोबार, चंडीगढ़, दादर और नगर हवेली तथा दमन एवं दीव और जम्मू और कश्मीर, लद्दाख, लक्षद्वीप व Puducherry. हमने आपको बताया आज Puducherry के बारे में। हमने बताया Puducherry का विस्तार भारत के तीन राज्यों में है, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु और केरला में।